वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। YouTube में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं टॉप 30 MCQ की जो हमारी क्विज सीरीज है इसे। अब ये आपके आने वाले एग्जाम जो कि आपका यूपी पीसीएस 2022 है, इसके अलावा जो आपका आरओ एआरओ का एग्जाम होगा 2022 में और जो आपका आरओ का मेंस है उसके लिए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप क्विज को परफॉर्म करिए और जो आपका स्कोर रहे उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। सो, कल जो था मैंने आपसे एक इमेज शो किया था जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि आप जो है इस इमेज के बारे में क्या जानते हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको लगता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है जो आपको मेंशन करने चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर तीन लोगों ने अच्छा काम किया है, उन्होंने काफ़ी कुछ यहाँ पर इनके बारे में मेंशन किया है सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में। सो इसमें दिव्या सक्सेना है, इन्होंने यहाँ पर कमेंट में सारी चीज़ें बताई थी, सारे फैक्ट्स बताए थे। इसके अलावा योगेश्वर पटेल हैं और इनोसेंट गर्ल ऑफिशियल, ये तीन हमारे जो व्यूअर हैं इन्होंने यहाँ पर बहुत बढ़िया काम किया है। इन्होंने कमेंट सेक्शन में सारे फैक्ट्स इनसे रिलेटेड यहाँ पर मेंशन किए हैं। सो आप भी ये काम कर सकते हैं। आज का जो हमारा इमेज ऑफ द डे है उसमें हम बात करेंगे महात्मा गांधी की। तो महात्मा गांधी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं। अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन में देख लें तो महात्मा गांधी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को ही मिलेगा। ठीक है, तो इनके बारे में आप क्या जानते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सो कल जो नया वीडियो आएगा, नई हमारी क्विज आएगी, क्विज नंबर पाँच, तो उसमें मैं आप लोगों का नाम अनाउंस करूंगा कि कौन-कौन कैंडिडेट हैं, कौन-कौन व्यूअर हैं हमारे जिन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को करा है। कमेंट सेक्शन में महात्मा गांधी से रिलेटेड वो उन सारे तथ्यों को रखा है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। सबसे पहला यहाँ पर है इक्ष्वाकु वंश के संबंध में यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। पहला यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जो वंश है इसका संस्थापक कौन था, श्री शांतमूल। तो ये वाला स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। वहीं दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर है कि पुराणों में इस वंश के शासकों को श्री पर्वतीय और आंध्रभट्ट कहा गया है। तो ये वाली बात भी यहाँ पर सही है। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है ऐसे वंश जो ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं है, लेकिन इनसे रिलेटेड जब क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलता है तो बहुत सारे कैंडिडेट जो होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि एग्जैक्टली मतलब ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था। ठीक है, तो ये इक्ष्वाकु वंश के बारे में ज़रूर आपको याद होना चाहिए इन दोनों स्टेटमेंट को। तो इस तरीके से इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, दोनों। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, यहाँ पर बात हो रही है पंचायती राज का जो शुभारंभ हुआ वो कौन से स्टेट में हुआ। आपका पंजाब है, राजस्थान, झारखंड या फिर उत्तर प्रदेश। तो मुझे लगता है कि आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। सही आंसर क्या होगा, राजस्थान। सेकंड जो है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके बाद अब मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जो आपको हड़प्पा के स्थल दे रखे हैं, ठीक है, उनको आपको रिलेट करने कौन से स्टेट में कौन सा स्थल यहाँ पर है। सो कौन सा यहाँ पर सुमेलित है, वो सुमेलित वाला आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो देखिए अगर सबसे पहले हम बात करें मांडा की, तो मांडा आपका उत्तर प्रदेश में नहीं है, कहाँ पर है ये, जे एंड के, जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, दूसरा यहाँ पर आता है दाइमाबाद, ये आपका राजस्थान में नहीं है, ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। वहीं कालीबंगा की बात करें तो ये हरियाणा दिया हुआ है, बट ये क्या है? राजस्थान, तो इस तरीके से ये भी यहाँ पर इनकरेक्ट है। तो सुमेलित वाला आपको चूज करना था, सही कौन सा होगा आपका? राखीगढ़ी, जो कि कहाँ पर है? हरियाणा में, ठीक है। इसके बाद अब जो है मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर है निरंजना नदी जिसके समीप महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। एक तो फैक्ट आपको ये भी याद रखना चाहिए कि कौन सी रिवर के किनारे हुआ, तो वो है आपका निरंजना रिवर। अब यहाँ पर आधुनिक युग में इस नदी का नाम क्या है ये आपको बताना है। तो इसमें ऑप्शन है आपके फाल्गु है, रावी है, मोहना है और गोदावरी है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? नंबर वन, यानी कि फाल्गु रिवर जो है ये इसका आधुनिक नाम है, जो कि पहले निरंजना थी और जिसके किनारे जो था महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन यहाँ पर है इल्तुतमिश के बारे में। तो यहाँ पर इल्तुतमिश जो है इनके सिक्कों पर जिस खलीफा का नाम जो है गुदा हुआ मिला है वो कौन से खलीफा है, उनका नाम क्या है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो है आपके अल मुस्तकीन, अल मुस्तनसीर, अल सुबुक्तगीन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? अल मुस्तनसीर, ठीक है, यानी कि सेकंड वाला वो यहाँ पर करेक्ट होगा। सो आज का अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें बात करी गई है इसमें से कौन सा क्षेत्र है जो यूक्रेन में है। ये डोनेट्स है, कुजनेट्स है, या फिर आपका लंकाशायर है, या फिर सार है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? डोनेट्स, यानी कि नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है निम्न स्थानीय पवनों में से कौन सी जो है वो ठंडी हवाएँ हैं, ठीक है, ठंडी पवन कौन सी ये बताना है। पेम्पीरो है, चिनहूक है, सिरक्को है या फिर जोंडा है। तो देखिए यहाँ पर तीन तो ऐसी हैं जो गर्म है और एक ऐसी है जो ठंडी है। ठंडी वाली आपको चूज करनी है। तो अगर हम बात करें चिनहूक की या फिर हम बात करें सिरक्को की या फिर जोंडा, तो ये तीनों ही क्या है, आपकी गर्म हवाएं हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप बात करें पेम्पीरो की, तो पेम्पीरो कैसी है, ये कोल्ड विंड है। तो इस तरीके से सही आंसर क्या होगा हमारा? नंबर वन, यानी कि पेम्पीरो। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें घास संरक्षण क्षेत्रों से संबंधित स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं और आपको यहाँ पर सही जो कथन है वो आपको उसको चूज करना है। सबसे पहला यहाँ पर है कि भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र रानीखेत में स्थित है या फिर इसको स्थापित किया गया है, एकदम सही है। दूसरा यहाँ पर अगर हम बात करें कि कार्बन सोखने की, तो कार्बन सोखने में जो घास के मैदान होते हैं ये वन भूमि से अधिक प्रभावी हैं, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तीसरा स्टेटमेंट, इन्हें संरक्षित, इस इनका संरक्षण जो है वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पारिस्थितिकी संतुलन जो है वो बिगड़ सकता है अगर इनका संरक्षण नहीं किया गया। तो तीसरा स्टेटमेंट भी यहाँ पर करेक्ट है। तो इस तरीके से इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा आपका? उपर्युक्त सभी, मतलब ये तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। यहाँ पर आपको युग्म दे रखे हैं, जो गलत है वो आपको यहाँ पर चूज करना है। सबसे पहला है आपका विश्व विज्ञान दिवस, ये कब होता है? दस नवंबर को, एकदम सही है। अच्छा, इनके आपको थीम बताने हैं। एक तो आप बताइएगा विश्व विज्ञान दिवस की और दूसरा आप बताइएगा लोक सेवा प्रसारण दिवस की। इसकी थीम आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो दूसरे की अगर हम बात करें विश्व शौचालय दिवस, ये आपका उन्नीस नवंबर, ये भी एकदम सही है। लोक प्रसारण दिवस की बात करें तो ये भी यहाँ पर सही है, 12 नवंबर लोक सेवा प्रसारण दिवस। इसके बाद अगर हम बात करें राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की तो ये यहाँ पर गलत दिया हुआ है क्योंकि ये है आपका इलेवेंथ ऑफ नवंबर। अच्छा, कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो होता है वो क्यों मनाया जाता है और किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ये सारी चीज़ें जो हैं इसके बारे में आप बताइएगा। इससे प्रीवियस जो वीडियोस थे, जो क्विज वाला था हमारा, तो उसमें मैंने आपको इससे रिलेटेड चीज़ें बताई थी, तो एंड आई होप कि अगर आपको याद है वो चीज़, सो ज़रूर इसको आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके बाद आगे बढ़े, अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, एक जनपद दो उत्पाद योजना जो है वो कौन से स्टेट ने स्टार्ट करी? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर उत्तराखंड। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? उत्तराखंड। अच्छा, आगे हम बढ़ें इस क्विज के वीडियो में, तो इससे पहले एक चीज़ आप लोगों से बोलना है कि भाई अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आप लोगों के यहाँ पर लाइक बढ़ते हैं, लाइक अच्छे खासे आ रहे हैं हर एक वीडियो पे, बट उसके अकॉर्डिंग अगर आप मतलब इन वीडियोस को शेयर नहीं कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स के साथ में, तो देखिए ये थोड़ा सा ज़्यादती हो जाएगी, क्योंकि अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है और आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी फ्रेंडशिप को अच्छे से नहीं निभा रहे हैं। मतलब फ्रेंडशिप को निभाने का मतलब इस सेंस में है कि भाई अगर आपको कोई चीज़ बेनिफिट पहुंचा रही है तो वो आपके फ्रेंड्स को भी पहुंचानी चाहिए, ठीक है। सो आपको इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना चाहिए अगर आपको पसंद आ रहा है तो, ठीक है, और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए। सो इसके बाद अब जो है अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो है उसमें बात करी गई है आपका जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की जो चौथी आम सभा हुई थी उससे रिलेटेड यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं, जो सही यहाँ पर कथन है वो आपको चूज करना है। सबसे पहला ये है कि इसकी अध्यक्षता जो है वो केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने की थी, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। वहीं दूसरा स्टेटमेंट है एक ट्रिलियन डॉलर निवेश के लिए ब्लूमबर्ग फिलेंथ्रोपी के साथ साझेदारी की इसने घोषणा करी, ये वाली बात भी सही है। मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है आईएसए, ये जो है एक ट्रिलियन यूएस डॉलर जो है इसको जुटाने के लिए ब्लूमबर्ग फिलेंथ्रोपी के साथ में साझेदारी करेगा, इस चीज़ की भी यहाँ पर घोषणा करी गई इस आम सभा में। इसके बाद नेक्स्ट है आपका कि सभा में दो कार्यक्रम, एक आपका सोलर पीवी पैनलों और बैटरी उपयोग अपशिष्ट का प्रबंधन और सोलर हाइड्रोजन कार्यक्रमों की शुरुआत यहाँ पर करी गई, ये भी सही है। तो इस तरीके से जो हमारा सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ये सभी जो हैं वो करेक्ट है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से किस दिवस की थीम जो है वो building back together for peace and prosperity ये है। तो इन डेज में से कौन से डे की जो थीम है वो क्या है आपका, building back together for peace and prosperity. तो सही इसका आंसर क्या होगा, विश्व पोलियो दिवस होगा, संयुक्त राष्ट्र दिवस होगा, या कौन सा यहाँ पर होगा, आपको ये बताना है, विश्व मानक दिवस या फिर विश्व मधुमेह दिवस। अच्छा, कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि ये जो विश्व मधुमेह दिवस है ये कौन से उस पर मनाया जाता है, मतलब कौन सी इसकी डेट है और इसका थीम इस बार का क्या रहा। तो देखिए इसका सही आंसर है इस वाले क्वेश्चन का वो क्या होगा आपका, संयुक्त राष्ट्र दिवस। इसके बाद अब मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2021, इसके संबंध में आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं जिन पर आपको विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है कि इसके सातवें संस्करण का आयोजन पणजी में हुआ था, बिल्कुल ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें इसका मुख्य विषय या फिर जो थीम थी वो क्या थी, सेलिब्रेटिंग क्रिएटिविटी इन साइंस, तो ये वाली बात भी यहाँ पर सही है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्ट के ऊपर कुछ ना कुछ आपसे पूछा जरूर जाएगा एग्जाम में, तो जरूर इसको याद रखिएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, बोथ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, जहां पर आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको यहां पर जो सत्य स्टेटमेंट है वो चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है कि हबीबगंज रेलवे स्टेशन, इसका नाम बदलकर रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया, एकदम सही है एंड I hope कि आपको पता होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन से साम्राज्य से रिलेटेड थी रानी कमलापति? तो ये थी आपके गौंड साम्राज्य से, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी यहाँ पर करेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या होगा, बोथ, ठीक है, दोनों यहाँ पर सही होंगे। इसके बाद आगे मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है 2021 की अगर हम बात करें तो 2021 में संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने किस राज्य के पोचमपल्ली गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में यहाँ पर चुना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो ये तमिलनाडु का गांव है, तेलंगाना का है, उड़ीसा का है या फिर ये नागालैंड का है। तो आपको बताना है कि इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा। तो ये जो पोचमपल्ली गांव है ये कहाँ का है, तेलंगाना का, यानी कि जो सेकंड वाला है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके बाद अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश छह देशों के मध्य आयोजित किए जा रहे एक बहुपक्षीय पनडुब्बी रोधी संयुक्त नौसेना अभ्यास जो कि है आपका सी ड्रैगन एक्सरसाइज, इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है? तो इंडिया, चाइना, जापान या फिर साउथ कोरिया। तो सही आंसर क्या होगा आपका, चाइना। देखिए वैसे भी इंडिया की बात कर लें, जापान की बात करें, यूएस की बात करें या फिर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो चाइना से हर कोई खफा है। इंडिया तो स्पेशली हो कि हमारी तो ज़मीन ही कब्जा रहे हैं ये, ठीक है। सो सही आंसर क्या होगा आपका, सेकंड वाला, यानी कि चाइना। इसके बाद आज के अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका में स्थित है? ठीक है, कौन सा यहाँ पर कंट्री है जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में स्थित है? तो यहाँ पर आपका जिबूती है, इरिटिया है, इथोपिया है या फिर ये सभी। तो सही आंसर क्या होगा आपका, फोर्थ, यानी कि ऑल ऑफ द अबव. अच्छा, इसके अलावा एक और कंट्री है जो कि है आपकी सोमालिया, ठीक है। तो सोमालिया को भी आपको याद रखना है, सोमालिया भी किसमें आती है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। इसके बाद आगे मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, एसपीजी अधिनियम की किस धारा के तहत प्रधानमंत्री के आवागमन के दौरान विशेष सुरक्षा जो दल होता है इसको सभी प्रकार की सहायता प्रदान करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। ये कौन सी धारा है जिसके तहत ये प्रावधान किया गया है? तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो आपको बताना है। धारा 10 है, धारा 11, धारा 12 या फिर धारा 14। तो सही आंसर क्या होगा, धारा 14 जो है वो यहाँ पर सही है, इससे रिलेटेड है, यानी कि सेक्शन 14, ठीक है, जो कि आपका एसपीजी एक्ट है उसके थ्रू। अच्छा, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि एसपीजी एक्ट जो है ये कौन से ईयर का है। बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए एग्जाम में 110% आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा और यही मेन क्वेश्चन है जो आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है, सामूहिक सुरक्षा संधि गठन यानी कि कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन ये जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? ये पर्थ है, मॉस्को है, बीजिंग है या फिर न्यूयॉर्क है, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या है? मॉस्को, ठीक है। अब ये सी एस टी ओ यानी कि कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये भी ये लाइमलाइट में रहा है तो करंट का ही ये है, तो इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मेनली इसके बारे में यही पूछेंगे हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो हेडक्वार्टर आपको इसका पता होना चाहिए, मॉस्को है। इसके बाद आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत में जनगणना से रिलेटेड जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, तो कौन सा सही है ये आपको बताना है। पहला यहाँ पर है कि ऋग्वेद से पता चलता है कि भारत में 800 से 600 ईसा पूर्व के दौरान किसी प्रकार की जनगणना की गई थी, तो ये एकदम सही है, ठीक है। मतलब ऋग्वेद में भी इस चीज़ के जो है कुछ फैक्ट्स मिलते हैं, कुछ बातें मिलती हैं कि 800 से 600 ईसा पूर्व के दौरान जो है किसी प्रकार की यहाँ पर जनगणना की गई थी। इसके अलावा दू, दूसरा स्टेटमेंट है वो यहाँ पर है कि इसका दायित्व जो गृह मंत्रालय है इसके अधीन महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कार्यालय इसको सौंपा गया है। This is also correct, मतलब जनगणना से ही रिलेटेड दोनों स्टेटमेंट है, सो बोथ यहाँ पर करेक्ट होंगे, दोनों जो है यहाँ पर सही आंसर होगा। इसके बाद आगे मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, इसराइल के कारण फिलिस्तीनियों का अपना घर छोड़कर भागने को मजबूर होना, ये जो फिलिस्तीनी है ये इसको किस तरीके से, किस शब्द से बयां करते हैं, क्या बोलते हैं इस चीज़ के लिए? क्या इसको ये अल मसात बोलते हैं या फिर इसको ये अल बशीश बोलते हैं या फिर इसको अल नकबा बोलते हैं या फिर अल हिलाल बोलते हैं? तो यहाँ पर आपको बताना है कि फ़िलिस्तीनी इस चीज़ के लिए क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका? अल नकाब या फिर अल नकबा, ठीक है। सेकंड थर्ड वाला जो है वो यहाँ पर सही होगा, अल नकबा। ज़रूर याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो आज का यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि भारत श्रीलंका समझौता, जिसे राजीव जयवर्धने समझौते के रूप में भी जाना जाता है, ये कौन से ईयर में हस्ताक्षरित हुआ, यानी कि जो साइन करे गए थे कौन से ईयर में करे गए थे राजीव जयवर्धने समझौते को, ठीक है। अब ये 1991 है, 1989 है, 1986 या फिर 1987, तो ये साल है, ये आपको साल बताना है कि कौन सा ये ईयर है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? 1987। अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। इससे पहले आप लोगों से एक चीज़ बोलना है कि आप लोग सबसे पहले तो study for civil services को ज्वाइन करिए, वहां पर सब्सक्राइब करिए चैनल को, और जो ये आपका Online Exam Preparation है इसको भी तुरंत यहाँ पर ज्वाइन करिए, सब्सक्राइब करिए। अब ये ज़रूरी इसलिए है कि यहाँ पर आपका डेली QUIZ चलेगा, तो आप अपने आप को टेस्ट कर पाएंगे कि कहाँ आप स्टैंड कर रहे हैं। वहीं आप study for civil services को अगर ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर के जो वीडियोज़ आप मिल रहे हैं तो आपकी करंट अफेयर तैयार होगी। और इसके अलावा जो PAPA VIDEOS हैं या फिर सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो वहाँ पर material पड़ा हुआ है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो वीडियोस मतलब पेड नहीं है, आप सीधे उसको जाकर देख सकते हैं। तो आप वहाँ पर जाकर ज़रूर उसको ज्वाइन करें, ठीक है। और कम से कम अपने पाँच फ्रेंड्स में ज़रूर हमारे लिंक को शेयर करें, और जो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी जाकर तुरंत वहां पर ज्वाइन करिए, ताकि आपको डेली अगर YOUTUBE से नोटिफिकेशन ना मिल पाए तो एटलीस्ट आपको वो नोटिफिकेशन टेलीग्राम के थ्रू मिल पाए, ठीक है। सो अब जो है अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से कौन सा देश दुनिया का सबसे नया गणराज्य बना है, यानी कि जो सबसे नया रिपब्लिक है ये कौन सी कंट्री में बना है। अब ये बारबाडोस है, एस्टोनिया है, बेलारूस है या फिर जर्मनी। तो सही आंसर क्या होगा आपका? बारबाडोस। इसके बाद आज के अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 25 नंबर का, जिसमें बात करी गई है कि यहाँ पर आपको एक तरफ तो ग्लैंड दे रखी है, ग्रंथि दे रखी है और दूसरी तरफ आपको हार्मोन दे रखे हैं। तो यहाँ पर जो गलत है वो आपको चूज करना है कि गलत कौन सा वाला है। तो सबसे पहला जो यहाँ पर दे रखा है पिट्यूटरी ग्लैंड, तो ये आपका ग्रोथ हार्मोन से रिलेटेड है, ये यहाँ पर करेक्ट है। दूसरा है आपका पीनियल ग्लैंड। अगर हम बात करें पीनियल ग्लैंड की तो ये यहाँ पर दे रखा है आपको मेलाटोनिन, तो दिस इज ऑल्सो करेक्ट. देखिए इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन 110% एग्जाम में देखने को मिलता है। कोई भी पेपर आप उठा के देखिए पीसीएस का या फिर आरओ का, आपको ये वाले क्वेश्चंस मिलेंगे ही। इसके अलावा एड्रिनल ग्लैंड की हम बात करें तो ये यहाँ पर दिया हुआ है नोराड्रीनालाइन, तो ये भी यहाँ पर एकदम करेक्ट है। इसके बाद जो आखिरी वाला यहाँ पर आपको दे रखा है जिसमें बात करी गई है किसकी, टेस्टिस की, तो ये आपको दे रखा है क्या, एस्ट्रोजन, तो ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। अच्छा, कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए कि ये जो हार्मोन यहाँ पर दे रखा है एस्ट्रोजन, ये कौन सी ग्लैंड से सिक्रीट होता है। वहीं अगर हम बात करें टेस्टो से सिक्रीट होने वाला, तो ये क्या है आपका टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो टेस्टोस्टेरोन कहाँ से होता है आपका, टेस्टिस से। वहीं एस्ट्रोजन कहाँ से होता है ये आप लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में। इसके बाद आज के अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, सोनभद्र जो है वो निम्न में से कौन सी धातुओं के लिए फेमस है या फिर वहाँ पर कौन सी धातुएं पाई जाती हैं। अब इसमें यूरेनियम है, पाइराइट है, एंडाल्यूसेट है या फिर डोलोमाइट है, तो कौन सा यहाँ पर होगा आपको ये बताना है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं सोनभद्र की, तो यूपी में मतलब जो मिनरल रिच एरिया है वो ये सोनभद्र वाला ही है। तो यहाँ पर टू थ्री एंड फोर सही होगा, यानी कि एंडालूसाइट की बात करें या फिर हम पाइराइट की बात करें या फिर हम डोलोमाइट की बात करें, तो ये तीनों ही यहाँ पर करेक्ट हैं। तो ये आपका सही आंसर होगा टू थ्री एंड फोर। इसके बाद आज के अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से सुमेलित युग्म का आपको चयन करना है। सबसे पहले यहाँ पर दे रखा है रेणुकूट, जो कि यहाँ पर एल्यूमिनियम उद्योग से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आपको जो बताना है वो क्या बताना है कि कौन सा यहाँ पर सुमेलित है, ठीक है। अब दूसरा अगर हम बात करें अलीगढ़ की, तो ये खेल सामान यहाँ पर दिया हुआ है। इसके अलावा चुर्क यहाँ पर दे रखा है चूड़ियाँ। पीलीभीत की बात करें तो दिया सलाई, तो देखिए पीलीभीत की दिया सलाई एकदम गलत है क्योंकि ये बरेली होना चाहिए था। चुर्क की अगर आप बात कर रहे हैं तो चुर्क आपका यहाँ पर दिया हुआ है चूड़ियों के लिए, तो ये भी यहाँ पर गलत है क्योंकि ये फिरोजाबाद होना चाहिए। अलीगढ़ यहाँ पर खेल सामान, तो अलीगढ़ तालों के लिए फेमस है, ठीक है, तो इस तरीके से ये भी यहाँ पर गलत है। और खेल सामान आपका मेरठ वहाँ पर रिलेट होना चाहिए था। इसके अलावा अगर रेणुकूट की बात करें तो ये यहाँ पर एकदम करेक्ट है कि एल्यूमिनियम इंडस्ट्री से रिलेटेड है। इसके बाद आज का जो हमारा ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है जिसमें बात करी गई है निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला यानी कि डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो इसमें इलाहाबाद है, मुरादाबाद है, गाजियाबाद है और आजमगढ़ है। तो सही आंसर क्या होगा आपका, इलाहाबाद, ठीक है।
इसके बाद आज का उनतीसवां क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में जो स्लम की साक्षरता दर है, यानी कि स्लम में जो लोग रहते हैं उनकी साक्षरता दर कितनी है, तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दे रखे हैं वो 68 परसेंट, सिक्सटी नाइन परसेंट, सिक्सटी सेवन परसेंट और 71। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा, 69 परसेंट, ठीक है, ये यहाँ पर सही होगा। इसके बाद बढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन पर, जो कि यहाँ पर आपको युग्म दे रखे हैं, जो गलत युग्म है वो आपको बताना है। इसमें एक है आपका खार्तूम, ये सूडान, ठीक है, खार्तूम जो कि कहाँ पर है आपका, सूडान में है और नील नदी के किनारे ये है। दूसरा है आपका ब्रिजाविले, तो ये आपका कॉन्गो है, ठीक है, और ये कौन सी रिवर दे रखी है यहाँ पर, जेरे, ठीक है। इसके अलावा रॉटरडम की बात करें तो नीदरलैंड, और यहाँ पर आपका क्या, राइन रिवर के किनारे है। वहीं अगर बसरा की बात करें तो ये आपका टिग्रिस। तो यहाँ पर आपको बताना है कि गलत जो है वो गलत कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बसरा की बात करें तो बसरा यहाँ पर इनकरेक्ट दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि बसरा कौन सी रिवर के किनारे ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आपका शत अल अरब, ठीक है, तो शत अल अरब जो रिवर है उसके किनारे बसरा बसा हुआ है। सो इसके साथ ही हमारा ये वाला सेशन यहाँ पर एंड हो रहा है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और कम से कम अपने पाँच फ्रेंड्स में ज़रूर इसको लिंक को शेयर करिए ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएँ और डेली अपने आप को टेस्ट कर पाएँ कि वो कितना तैयार हैं आने वाले एग्जाम के लिए, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.